नमस्कार, TV9 के delhi NCR चैनल के सभी दर्शकों का मैं राज ज्योतिषी पंडित मुकेश शास्त्री हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। भगवान श्री हरि का, मां लक्ष्मी का, मां बगलामुखी का आशीर्वाद और कृपा दृष्टि आप सभी के ऊपर बनी रहे, आप सभी का कल्याण हो। दोस्तों, आज हम बड़े ही इंटरेस्टिंग पॉइंट के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। वो चर्चा है Laughing Buddha पर। तो सबसे पहला प्रश्न ये है कि क्या आपके घर में, आपके ऑफिस में, आपके शोरूम में, आपकी दुकान में Laughing Buddha रखना शुभ होता है या नहीं होता है? क्या Laughing Buddha रखने से घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है या नहीं आती है, या खाली एक मन का भ्रम है? तो आज आपकी इन सभी शंकाओं का मैं जवाब दूंगा। तो दोस्तों, यदि आप अपने जीवन के सबसे खराब दौर में से गुजर रहे हैं, आपके सामने जीवन मरण का प्रश्न बना हुआ हो, क्या आपको लगता है कि आपके घर में हमेशा कलह कलेश रहता है? क्या आपको लगता है कि आपके घर ऑफिस के अंदर जो सदस्य हैं उनमें क्रोध की, एग्रेसिवनेस की अधिकता रहती है? क्या आपको लगता है कि आपके घर ऑफिस के अंदर पॉजिटिव एनर्जी नहीं है? क्या आपको लगता है कि आपके घर ऑफिस से मां लक्ष्मी रूठ गई है? क्या आपको लगता है कि आपके बच्चे पढ़ने से जी चुराते हैं? क्या आपको लगता है कि आपके ऑफिस में जो एम्प्लॉय काम करते हैं उनका काम में मन नहीं लगता है? यदि हाँ, तो आपकी इन सभी छोटी-छोटी सी समस्याओं का बड़ा सरल सा समाधान छुपा है Laughing Buddha में। Laughing Buddha क्या है? Laughing Buddha एक बुद्ध का ही स्वरूप है, भिक्षुक का स्वरूप है, हंसता मुस्कुराता हुआ। कहते हैं कि कोई भी हंसता मुस्कुराता हुआ चेहरा यदि आपके सामने रहता है तो आपकी मानसिकता बदल जाती है, आपके सोचने का तरीका बदल जाता है, आपकी नेगेटिविटी पॉजिटिविटी में बदल जा-, जाती है। तो दोस्तों, Laughing Buddha को फेंगशुई शास्त्र में सुख, शांति और समृद्धि का प्रतीक माना गया है, पॉजिटिविटी का प्रतीक माना गया है, प्रसन्नता का प्रतीक माना गया है। Laughing Buddha को जापान के सात देवी देवताओं में जो प्रमुख स्थान उनको दिया गया है। 10वीं शताब्दी में एक भिक्षुक हुआ करते थे, उन भिक्षुक का नाम ही लाफिंग, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहते थे और उनकी उस मुस्कुराहट के कारण ही वो लोगों की सभी समस्याओं को दूर कर देते। तभी से Laughing Buddha नाम पड़ा। और Laughing Buddha के अलग-अलग रूप होते हैं। तो मुख्य प्रश्न ये है कि घर में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। निश्चित तौर पर आपके घर ऑफिस में रखा हुआ Laughing Buddha, सही दिशा में रखा हुआ Laughing Buddha, Vastu सम्मत दिशा में रखा हुआ Laughing Buddha जहां आपके घर ऑफिस के सुख शांति समृद्धि में वृद्धि करता है, वहीं गलत स्थान पर रखा हुआ Laughing Buddha आपके घर, ऑफिस के अंदर नाना प्रकार के शारीरिक, मानसिक, आर्थिक कष्ट लेके आता है। तो Laughing Buddha आपके घर का एक सदस्य है और वो ऐसा सदस्य जो हमेशा मुस्कुराता रहता है, हंसता रहता है, पॉजिटिव एनर्जी को फ्लो करता रहता है। तो निश्चित तौर पर एक छोटा सा Laughing Buddha आपके जीवन में बहुत चमत्कार कर सकता है, आपकी बंद किस्मत के ताले खोल सकता है, आपके घर में, आपके ऑफिस के अंदर सुख शांति समृद्धि में वृद्धि कर सकता है। यदि आपके घर के अंदर कोई डिप्रेशन का पेशेंट है, मानसिक अवसाद का पेशेंट है, यदि आप उसके कमरे में Laughing Buddha रखते हैं तो उसका डिप्रेशन दूर हो जाता है। तो आपके घर के अंदर, आपके ऑफिस में रखा हुआ Laughing Buddha निश्चित तौर पर आपके बंद किस्मत के ताले खोल सकता है, आपके चेहरे पे मुस्कुराहट ला सकता है, माँ लक्ष्मी का परमानेंट आशीर्वाद दिला सकता है। यदि आपके घर में Laughing Buddha नहीं है तो आज ही Laughing Buddha खरीद के ले आइए। आगे आने वाले और बहुत सारे एपिसोड में Laughing Buddha के बारे में रोज नई नई जानकारी देंगे। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, आनंद कीजिए।